ऑनरेबल जस्टिस के अवेलेबल ना होने की कंडीशन में दिनांक 19 जुलाई 2022 को प्रस्तावित माननीय सुप्रीम कोर्ट में बीएड अभ्यर्थियों के एलिजिबिलिटी मैटर की सुनवाई नहीं हो पाई थी। इस मामले के लंबित होने से लाखों अभ्यर्थियों का भविष्य दांव पर लग गया है। क्या है पूरा मामला जानेंगे इस वीडियो में, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश समेत पूरे देश भर में इस समय बीएड डीएलएड में एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है। जहां उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो बीएड में प्रवेश के लिए आवेदन हो चुके हैं और इसके लिए प्रवेश परीक्षा भी हो चुकी है और बहुत जल्द इसके रिजल्ट की घोषणा भी होने वाली है प्रवेश परीक्षा के रिजल्ट की। और अगर डीएलएड में एडमिशन की प्रक्रिया की बात की जाए तो दिनांक 25 जुलाई 2022 आवेदन की अंतिम तिथि है। अब माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अगर 19 जुलाई 2022 को सुनवाई हुई रहती और किसी के भी फेवर में फैसला अगर आ गया रहता तो अभ्यर्थी कंफ्यूज्ड नहीं होते हैं कि भविष्य में जाकर के उनको बीएड में प्रवेश लेना है या फिर डीएलएड में प्रवेश लेना है। क्योंकि भले या आज के कंडीशन में जो अभ्यर्थी बीएड में प्रवेश ले रहे हैं उनका कहीं ना कहीं प्राथमिक में भी एक लक्ष्य होता है और इसी वजह से ऐसे अभ्यर्थी जो सिर्फ प्राथमिक में जाना चाहते हैं लेकिन आज के कंडीशन के हिसाब से वो बीएड उनके लिए बेहतर कोर्स है और वो वो बीएड में प्रवेश लेने के लिए इच्छुक हैं। लेकिन मान लीजिए एक परसेंट भी अगर ये मान लिया जाए कि दिनांक 19 जुलाई 2022 को सुनवाई नहीं हो पाई और अगर भविष्य में ये सुनवाई होती है और, और, और अगर बीएड के अगेंस्ट में फैसला आता है तब तक एडमिशन की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी होगी, तो ऐसे अभ्यर्थियों के पास फिर डीएलएड में प्रवेश के लिए ऑप्शंस ही नहीं बचेगा। और अगर 19 जुलाई 2022 को सुनवाई कंप्लीट हो गई रहती और कुछ फैसला अगर आ गया रहता तो अभी 25 जुलाई 2022 तक का अंतिम तिथि है आवेदन करने के लिए डीएलएड में। तो अगर आप सेफ खेलना चाहते हैं, सेफ तरीके से रहना चाहते हैं, तो भले ही आप बीएड में प्रवेश के लिए आवेदन जरूर किए होंगे, लेकिन आप डीएलएड में भी आवेदन जरूर कर दीजिएगा। 700-800 रुपये फीस आपका ज़्यादा से ज़्यादा यही होगा कि बर्बाद होगा। लेकिन मान लीजिए एक दो महीने में अगर फैसला आ जाता है और उस समय तक एडमिशन की प्रक्रिया रनिंग में रह रही होगी तो आपके पास एक बेहतर विकल्प होगा कि अगर बीएड प्राइमरी से हट भी जाता है तो भी आप डीएलएड में एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन इनकेस अगर आपने डीएलएड में एडमिशन के लिए आवेदन ही नहीं किया तो फिर आप डायरेक्ट एडमिशन में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। हालांकि पिछले दो वर्षों से देखा जा रहा है कि पीएनपी डायरेक्ट एडमिशन दे रही है, लेकिन उन्हीं को मिलता है ये मौका जो आवेदन किए रहते हैं, जो रजिस्ट्रेशन किए रहते हैं। तो कम से कम आप रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, 700-800 जो भी आपका फीस लगेगा। भविष्य में आपके पास ऑप्शंस रहेंगे। अगर माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक दो महीने के अंदर कुछ इस प्रकार का फैसला आ जाता है तो आप डीएलएड में प्रवेश ले सकते हैं, अगर एकमात्र विकल्प, एकमात्र लक्ष्य आपका प्राथमिक है उस कंडीशन में। अन्यथा की कंडीशन में जब पूरे देश भर में प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी और ये तो तय है कि किसी ना किसी एक के ही फेवर में फैसला आएगा और किसी एक के अगेंस्ट में फैसला आएगा। ऐसा नहीं होगा कि बीच के रास्ते पर माननीय सुप्रीम कोर्ट कोई डिसीजन दे, क्योंकि जो चीज़ें आपके याचिका में प्रे की गई रहती हैं उन्हीं पर माननीय कोर्ट फैसला देती है। आज की डेट में अगर बात करें पात्रता विवाद मामले में कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है कि डीएलएड को यहाँ पर प्राथमिकता दी जाए, क्योंकि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर माननीय सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया है और माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने जो कानून बनाने की प्रक्रिया थी उसको गलत पाया गया था और इस वजह से डीएलएड को प्रायोरिटी देने की सवाल ही नहीं, मतलब वहाँ पर बात ही नहीं की गई थी। तो बीच के रास्ते पर शायद कुछ फैसला ना आए तो निश्चित तौर पर किसी एक के अगेंस्ट और किसी एक के फेवर में फैसला आएगा। तो आप सभी इसके लिए मेंटली पहले से प्रिपेयर रहना होगा अगर प्रवेश लेने के इच्छुक है तो। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें स्पष्ट हो रही होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।